दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को ABB India और TITAN कंपनी के साथ में टोटल में चौदह ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले शेयर की। तो कंपनी का नाम है Castrol India limited. Castrol India का जो शेयर प्राइस है वो वन हंड्रेड नाइंटी नाइन रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है फोर पॉइंट फाइव जीरो रुपीस का। जी हाँ, हर एक शेयर के ऊपर में आप लोगों को साढ़े चार रुपए यानी कि चार रुपए पचास पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। करंट मार्केट प्राइस से कंपेयर करते हैं तो काफी ज्यादा अच्छा डिविडेंड अनाउंस किया गया है एंड इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मार्च की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Gujarat Ambuja exports limited. Gujarat Ambuja exports का जो शेयर प्राइस है वो three hundred and ninety seven rupees के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे stock bonus अनाउंस कर दिया है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ बोनस मिलेगा। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो दो शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। बिल्कुल आप लोग ये भी कह सकते हैं आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी स्टॉक्स हो वो सब के सब यहाँ पे डबल हो जाएंगे। एंड इस बोनस को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट फिलहाल अपकमिंग में है because एकदम लेटेस्ट अनाउंसमेंट है। तो जैसे ही कंपनी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस करेगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है सनशाइन कैपिटल। सनशाइन कैपिटल का जो शेयर प्राइस है वो वन हंड्रेड एंड एट्टी फोर रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे stock bonus and stock split दोनों ही चीजें साथ में अनाउंस करके रखी हैं। बोनस अनाउंस किया गया है सेवन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको सात शेयर्स का बोनस दिया जाएगा। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो आठ शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। उसके बाद में आपको stock split दिया जाएगा वन इस टू टेन के रेशियो से, जिसकी वजह से वो जो आपके आठ शेयर्स हैं टोटल में अस्सी यानी कि एट्टी शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो अगर आप इन दोनों रेशियोज को साथ में कंबाइंड कर देते हैं तो बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी स्टॉक्स हो, आप लोगों का हर एक शेयर जो है यहाँ पे 80 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस बोनस एंड स्प्लिट को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट फिलहाल अपकमिंग में है। जैसे ही कंपनी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस करेगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा, तो प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Ajanta pharma limited. Ajanta pharma का जो शेयर प्राइस है वो two thousand one hundred and eighty rupees के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है ट्वेंटी सिक्स रुपीस का। हर एक शेयर के ऊपर में आपको छब्बीस रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो एट्थ ऑफ फरवरी की रहने वाली है।
अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है green panel industries limited. Green panel industries का जो शेयर प्राइस है वो 387 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया है 1.50 रुपीस का, यानी कि हर एक शेयर के ऊपर में आपको डेढ़ रुपए, एक रुपए पचास पैसे का Dividend दिया जाएगा। इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो नाइन्थ ऑफ फरवरी की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Orient Electric Limited. Orient Electric का जो शेयर प्राइस है वो 217 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया है 0.75 रुपीस का, यानी कि हर एक शेयर के ऊपर में आप लोगों को 75 पैसे का Dividend दिया जाएगा। इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो थर्टीन्थ ऑफ फरवरी की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Tamil Nadu news print limited. Tamil Nadu news print का जो शेयर प्राइस है वो 307 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया है 3 रुपीस का। हर एक शेयर के ऊपर में आपको 3 रुपए का Dividend दिया जाएगा। इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो थर्टीन्थ ऑफ फरवरी की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Thangamayil jewellery limited. Thangamayil jewellery का जो शेयर प्राइस है वो 1396 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया है 4 रुपीस का। हर एक शेयर के ऊपर में आप लोगों को 4 रुपए का Dividend दिया जाएगा एंड इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेल्थ ऑफ फरवरी की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Refex industries limited. Refex industries का जो शेयर प्राइस है वो 720 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस कर दिया है वन इस टू फाइव के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में 5 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी स्टॉक्स हो, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे 5-5 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस stock split को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अभी तक कंपनी ने अनाउंस नहीं करी है। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जैसी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट आएगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Page Industries Limited. Page Industries का जो शेयर प्राइस है वो 38,400 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है एट्थ ऑफ फरवरी को एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो Dividend को लेकर के रहने वाला है। अब पेज इंडस्ट्रीज ने ऑलरेडी Dividend को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट एडवांस में ही अनाउंस कर दी है, जो कि सिक्सटीन्थ ऑफ फरवरी की है। तो कंपनी 8 फरवरी के दिन जो भी Dividend अनाउंस करती है, अगर उसका बेनिफिट आप लोगों को चाहिए हुआ तो आपको इस कंपनी के शेयर को उसकी एक्स डेट यानी कि 16 फरवरी से पहले पहले परचेस कर लेना होगा।
अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Great Eastern Shipping Limited. Great Eastern Shipping का जो शेयर प्राइस है वो 987 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 6.30 रुपीस का, यानी कि हर एक शेयर के ऊपर में आप लोगों को छह रुपए तीस पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेल्थ ऑफ फरवरी की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है ABB India limited. ABB India का जो शेयर प्राइस है वो 4833 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है ट्वेंटियथ ऑफ फरवरी को एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो डिविडेंड को लेकर के रहने वाला है। अब आपको जरूर से ABB India के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लेना चाहिए because काफी जानी मानी कंपनी है, साथ ही साथ में काफी दिग्गज कंपनी भी है। तो अगर कंपनी ने एक अच्छा डिविडेंड अनाउंस कर दिया डेफिनेटली हमें ABB India के शेयर के अंदर में एक काफी अच्छी रैली देखने को मिल सकती है। अब आप लोग ये आइडेंटिफाई कैसे करेंगे कि डिविडेंड अच्छा है या फिर नहीं, तो आपको सिंपली कंपनी की डिविडेंड हिस्ट्री ओपन कर लेनी है, जिसमें आपको पता लग जाएगा कंपनी ने पास्ट में अपने इन्वेस्टर्स को कितना डिविडेंड दिया है ऑन एन एवरेज एंड अगर उससे ज्यादा डिविडेंड कंपनी अनाउंस करती है तो डेफिनेटली ABB India के शेयर के अंदर में आपको एक काफी अच्छी रैली देखने को मिल सकती है। तो जरूर से ABB India के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा और खासकर 20 फरवरी के दिन इस कंपनी के शेयर के ऊपर में नजर बना के रखिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है TITAN कंपनी लिमिटेड। TITAN का जो शेयर प्राइस है वो 3615 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड TITAN कंपनी की तरफ से काफी बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे मोतीलाल ओसवाल करके एक काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है, इवन स्टॉक मार्केट के ऊपर में भी लिस्टेड है। तो उसी बात से आप अंदाजा लगा सकते हैं मोतीलाल ओसवाल जो है इंडिया के अंदर में कितना ज्यादा वेल नोन वेल रिप्यूटेड है। अब यहाँ पे जो है मोतीलाल ओसवाल ने TITAN कंपनी के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और जो टारगेट दिया गया है वो 4200 रुपीस का दिया है। तो लगभग 3615 रुपए से लेकर के 4200 रुपए तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे मोतीलाल ओसवाल एक्सपेक्ट करके चल रहा है TITAN कंपनी के शेयर के अंदर में। इस बात में कोई शक नहीं है, TITAN कंपनी एक मल्टी बैगर रिटर्न्स देने वाली कंपनी है, साथ ही साथ में काफी ज्यादा जानी मानी और काफी दिग्गज कंपनी भी है। अब ये जो 4200 रुपीस का टारगेट है ये आपको मिड टर्म से लेकर के लॉन्ग टर्म के अंदर में अचीव होता हुआ देखने को मिल जाएगा। शॉर्ट टर्म के हिसाब से टारगेट नहीं दिया गया है, तो अगर आप लोग चाहें तो TITAN कंपनी के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं। बाकी इसके अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट्स का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको उस स्टॉक को उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। यही 14 स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था।
अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा। प्लीज इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Finomedia के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.